तो गाइज आज का हमारा जो क्वेश्चन है ये क्लास टेंथ की मैथ की बुक से एक्सरसाइज 7.1 का क्वेश्चन नंबर 7 है। तो चलिए इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। Find the point on the x axis which is equidistant from two comma minus five and minus two comma nine. यहाँ पर एक वर्ड हमसे बोला गया है equidistant, तो equidistance के केस में मैं आपको एक फार्मूला बताऊंगा। देखिए जैसे मान लीजिए कोई आपकी लाइन है और यहाँ पर कोई पॉइंट बिल्कुल मिड में है। equidistant का मतलब होता है कि बराबर बराबर पोर्शन है ना, एक समान दूरी पर। ये कोई पॉइंट ए है और ए कोई पॉइंट बी है, तो ये जो पी पॉइंट है वो ए से और बी से समान दूरी पर है, इसी को बोलते हैं equidistant. तो यहाँ पर मान लीजिए कि ये हमारा एक्स है और ये हमारा वाई है, ये हमारा एक्स वन कामा ये हमारा वाई वन है, ठीक है, और ये हमारा x two comma y two है, ये पॉइंट्स है इसके। तो इसके लिए मैं आपको डायरेक्ट फार्मूला बताऊंगा। यहाँ पर इस केस में हमारा डायरेक्ट फार्मूला बनेगा x one minus x whole square plus y one minus y whole square is equal to x two minus x whole square plus y two minus y whole square. तो ये हमारा डायरेक्ट फार्मूला बनेगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। हम इसमें वैल्यूज को पुट कर देंगे, हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए फिर एक बार आप इस फार्मूले को राइट कर लीजिए, हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अब जब यहाँ पर इस क्वेश्चन का हम डायग्राम बनाएंगे तो ये हमारा लाइन सेगमेंट है, ठीक है, ये पॉइंट ए है और ये पॉइंट बी है। इसके जो कोऑर्डिनेट है ये टू कामा माइनस फाइव है और इसका जो कोऑर्डिनेट है वो माइनस टू कामा नाइन है, ठीक है। यहाँ पर बिल्कुल equidistant पॉइंट पर एक पॉइंट पी होगा। अब देखो यहाँ पर एक्स वाई लिखते हैं ना, लेकिन आपको मैं बता, अगर क्वेश्चन में बोला है x axis तो यहाँ पर जो होगा वो कोऑर्डिनेट बनेंगे एक्स कामा जीरो, और अगर क्वेश्चन में बोला है वाई एक्सिस तो जो पी का कोऑर्डिनेट बनेगा वो, वो बनेगा जीरो कामा वाई। यानी कि अगर x axis बोला है तो वाई जीरो हो जाएगा, y axis बोला है तो एक्स जीरो हो जाएगा। तो यहाँ पर हमसे बोला है x axis तो वाई जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब इसको उस equidistant वाले फार्मूले में रख देंगे और हमारा सॉल्यूशन हो जाएगा। तो यहाँ पर राइट करेंगे solution, we have two points two comma minus five and minus two comma nine on the x-axis, then the coordinate of equidistant point, equidistant point is P x comma 0, है ना। So देन अब देखो, जब इन्होंने equidistant कहा तो ये वाली डिस्टेंस इस वाली डिस्टेंस के इक्वल होगी। इसका मतलब जो होगा A P equal to B P अब यहाँ पे फार्मूला रख देंगे जो मैंने आपको बताया है। फार्मूला क्या था? X one minus x का whole square plus y one minus y का whole square is equal to x two minus x का whole square plus y two minus y का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे वैल्यूज को रख देंगे। अब जब वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पर तो x1 की वैल्यू है टू और ये x ही रहेगा प्लस वाई वन की वैल्यू है माइनस फाइव और ये देखिए y है ना तो y की वैल्यू हमारे पास जीरो है तो इसको जीरो पुट कर देंगे। यहाँ पर x2 की वैल्यू है माइनस टू और ये x और प्लस वाई टू की वैल्यू है माइनस टू, वाई टू की वैल्यू है नाइन और ये y की वैल्यू जीरो ही रहेगा हमारे पास। इनको फर्दर सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा, देखो ये हमारा a माइनस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी लगेगी। तो a माइनस बी के होल स्क्वायर की आइडेंटिटी क्या होती है, a square minus two a b plus b square. इसको लगाएंगे, लगाएंगे तो हमें मिलेगा टू का square four minus two into x. तो इसको लगाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, four minus two into two into x और प्लस एक्स स्क्वायर प्लस, देखो माइनस हो गया तो ये माइनस फाइव ही बचेगा और माइनस फाइव का स्क्वायर करेंगे तो ट्वेंटी फाइव मिलेगा। यहाँ पर लगाएंगे तो ये हो जाएगा हमारे पास फोर, टू का square four minus two into minus two into x plus ये हो जाएगा हमारे पास एक्स स्क्वायर। यहाँ पर नाइन माइनस जीरो करेंगे नाइन आएगा और इसका स्क्वायर होता है एट्टी वन। अब देखो जब इनको आगे सॉल्व करेंगे तो एक्स स्क्वायर को हम पहले राइट कर देंगे, ये टू टू ज़ा फोर एक्स हो जाएगा, ये प्लस ट्वेंटी फाइव, ये प्लस फोर है, प्लस ट्वेंटी नाइन हो जाएगा। ये देखो यहाँ पर एक्स स्क्वायर आ जाएगा, ठीक, और माइनस टू और ये माइनस टू है तो minus two minus two plus four हो जाएगा इंटू एक्स, और ये फोर और ये प्लस एट्टी वन है तो ये हो जाएगा एट्टी फाइव। अब यहाँ पर देखो सबको इधर ले आओ, तो जब इधर लाएंगे तो क्या मिलेगा, एक्स स्क्वायर, ये इधर आएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर, ये माइनस फोर एक्स, ये इधर आएगा तो माइनस फोर एक्स, ये प्लस ट्वेंटी नाइन है, ये इधर आएगा तो माइनस एट्टी फाइव होगा, इधर हो जाएगा जीरो। थोड़ा और आगे सॉल्व करेंगे तो क्या मिलेगा वो देखते हैं। देखो ये कट जाएगा, ये minus four minus four minus eight x हो जाएगा, और देखो इसको माइनस करेंगे तो माइनस का साइन, इसको जब माइनस करेंगे तो ये नंबर बड़ा है तो साइन माइनस का आएगा, फिफ्टीन माइनस नाइन करेंगे तो सिक्स हो जाएगा और सेवन माइनस टू करेंगे तो फाइव हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर करेंगे क्या, देखो ये जो माइनस एट एक्स है इसको उधर ले जाएंगे तो ये बन जाएगा eight x is equal to minus fifty six. आगे जब सॉल्व करेंगे तो एट को उधर भेजेंगे तो ये हो जाएगा x is equal to minus fifty six over eight. तो एट सेवन जा कितना होता है, फिफ्टी सिक्स होता है, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा, एक्स इज इक्वल टू आ जाएगा माइनस सेवन। दस point is Minus seven comma zero. ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा। आप वीडियो को पॉज करके राइट डाउन कर लीजिए। तो उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो अगर जरा भी पसंद लगा है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर भी करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।